इबरानियों के नाम पत्री पहला अध्याए पूर्व युग में परमेशोर ने बाप दादों से थोड़ा थोड़ा करके और भाती भाती से भविश्य दुखताओं के द्वारा बातें करके इन दिनों के अंत में हम से पुत्र के द्वारा बातें की जिसे उसने सारी वस्तूं का वारिस ठहराया और उसी के द्वारा उसने सारी सिस्टी रची है वो उसकी महीमा का प्रकाश और उसके तत्व की छाप है और सब वस्तूं को अपनी सामर्द के वचन से संभालता है वो पापों को धोकर उंचे स्थानों पर महामहिम के दहने जा बैठा और सुख़दूतों से उतना ही उत्तम ठेरा जितना उसने उन से बड़े पत का वारिस होकर उत्तम नाम पाया क्योंकि सुख़दूतों में से उसने कब किसी से कहा कि तू मेरा पुत्र है, आज तू मुझसे उत्बन हुआ और फिर ये की मैं उसका पिता होंगा और वो मेरा पुत्र होगा और जब पहलोट को जगत में फिर लाता है तो कहता है की परमिश्वर के सब स्वर्गदूत उसे दन्वत करें और सर्दूतों के विशे में ये कहता है की वो अपने दूतों को पवर और अपने सेवकों को धड़क्ति आग बनाता है परम्तू पुत्र से कहता है की हे परमिश्वर तेरा से हासन युगान युग रहेगा तेरे राज्य का राजड़ न्याय का राजड़ तूने धर्म से प्रेम और अधर्म से मैं रखा इस कारण परमिश्वर तेरी परमिश्वर ने तेरे साथियों से बढ़ता हर शुरूपी दिल से तुझे अभिशेक किया और ये की? हे प्रमिश्वर आदी में तूने पृत्वी की निवड़ा गे और स्वर्म तेरे हाथों की कारीगरी है वे तू नाश हो जाएगे पर तू तू बना रहेगा और वे सब वस्त्र की नाई पुराणे हो जाएगे और तू उन्हे चादर की नाई लपेटेगा और वे वस्त्र की नाई बदर जाएगे पर तू वही है और तेरे वर्षों का अंतना होगा और सरदूतों में से उसने किस से कब कहा कि तू मेरे दाइने बैठ जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाओं के नीचे की पीड़े न घड़ दू क्या वे सब सेवा टहल करने वाली आत्माएं नहीं जो ओदार पाने वालों के लिए सेवा करने को भीजी जाती है अध्याए दो इस कारण चाहिए कि हम उन बातों पर जो हमने सुनी हैं और भी मन लगाएं ऐसा नहों कि बह कर उनसे दूर चले जाएं क्योंकि जो वचन सरदूतों के द्वारा कहा गया था जब वो इस्तिर रहा और हर एक अपराद और आग्या ना मानने का ठीक ठीक बदला मिला तो हम लोग ऐसे बड़े उद्दार से निश्चिंत रहकर क्योंकर बच सकते हैं जिसकी चर्चा पहले पहल प्रभू के द्वारा हुई और सुनने वालों के द्वारा हमें निश्चे हुआ और साती परमेश्वर भी अपनी इच्छा के अनुसार चिन्हों और अदभुत कामों और नाना प्रकार के सामड़ के कामों और पवत्र आत्मा के वर्दानों के बातने के द्वारा इसकी गवाई देता रहा उसने उस आने वाले जगत को जिसकी चर्चा हम कर रहे हैं, स्वर्दूतों के आधी ना किया, वरण किसी ने कहीं ये गभाई दी है कि मनुष्य क्या है कि तू उसकी सुधी लेता है या मनुष्य का पुत्र क्या है कि तू उस पर रिष्टी करता है तू ने उसे स्वर्ग दूतों से कुछ ही कम किया तू ने उस पर महिमा और आदर का मुकुट रखा और उसे अपने हाथों के कामों पर अधिकार दिया तूने सब कुछ उसके पावों के नीचे कर दिया इसलिए जबके उसने सब कुछ उसके आधीन कर दिया तो उसने कुछ भी ना रख छोड़ा जो उसके आधीन ना हो पर हम अब तक सब कुछ उसके आधीन नहीं देखते पर हम येशु को जो सरदूतों से कुछ ही कम किया गया था मिर्तियू का दुख उठाने के कारण महिमा और आधर का मुकट पहने हुए देखते हैं ताकि परमेश्वर के अनुग्रह से हर एक मनुष्य के लिए मिर्तियू का स्वा चखे क्योंकि जिसके लिए सब कुछ है और जिसके द्वारा सब कुछ है उसे यही अच्छा लगा कि जब वो बहुत से पुत्रों को महिमा में पहुँचाए तो उनके उदार के करता को दुख उठाने के द्वारा सिद करे क्योंकि पवित्र करने वाला और जो पवित्र किये जाते हैं सब एक ही मूल से हैं इसी कारण वो उन्हें भाई कहने से नहीं लजाता पर कहता है कि मैं तेरा नाम अपने भाईयों को सुनाऊंगा सभा के बीच में मैं तेरा भजन गाऊंगा फिर ये कि मैं उस पर हरोसा रखूंगा और फिर ये की देख मैं उन लड़कों सहित जिन्हें परमेश्वर ने मुझे तिये इसलिए जबकि लड़के मास और लहू के भागी हैं तो वो आप भी उनके समान उनका से भागी हो गया ताकि मृत्यू के दौरा उसे जिसे मृत्यू पर शक्ती मिली थी अर्थात शैतान को निकम्मा कर दे और जितने मिर्तियों के भै के मारे जीवन भर दास्ता में फसे थे उन्हें छुडा ले क्योंकि वो तो सवधूतों को नहीं वरन इब्राइम के वंच को संभालता है इस कारण उसको चाहिए था कि सब बातों में अपने भाईयों के समान बने जिससे वो उन बातों में जो परमेशोर से संबन रखती हैं एक दयालू और विश्वास योग्य महायज़क बने ताकि लोगों के पापों के लिए प्राष्चित करे क्योंकि जब उसने परिख्षा की दशा में दुख उठाया तो वो उनकी भी साहता कर सकता है जिनकी परिख्षा होती है अध्याय तीन सो हे पवित्र भाईयो तुम जो स्वर्गी बुलहाट में भागी हो उस प्रेरित और महायाज़क येश्व पर जिसे हम अंगिकार करते हैं ध्यान करो जो अपने न्यूक्त करने वालों के लिए विश्वास योगि था जैसा मूसा भी उसके सारे घर में था क्योंकि वो मूसा से इतना बढ़कर महिमा के योगि समझा गया है जितना की घर का बनाने वाला घर से बढ़कर आदर रखता है क्योंकि हर एक घर का कोई न कोई बनाने वाला होता है पर जिसने सब कुछ बनाया वो परमेश्वर है मूसा तो उसके सारे घर में सेवक की नाई विश्वास योगिरहा कि जिन बातों का वर्णन होने वारा था उनकी गवाई दे पर मसी पुत्र की नाई उसके घर का अधिकारी है यदि हम सहास पर और अपनी आशा के घमण पर अंतक दिड़ता से इस्थिर रहें तो उसका घर हम है सो जैसा पवत्र आत्मा कहता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर न करो जैसा के क्रोध दिलाने के समय और परीक्षा के दिन जंगल में किया था जहां तुम्हारे बाप दादों ने मुझे जाच कर परखा और चालीस वर्ष तक मेरे काम देखे इस कारण मैं उस समय के लोगों से उठा रहा और कहा कि इनके मन सदा भटकते रहते हैं और इनोंने मेरे मारगों को नहीं पहचाना तब मैंने क्रोध में आकर शपत खाई कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश करने न पाएंगे हे भाईयों चौकस रहो कि तुम में ऐसा बुरा और अविश्वासी मन ना हो जो जीवते परवेशोर से दूर हट जाएं वरन जिस दिन तक आज का दिन कहा जाता है हर दिन एक दूसरे को समझाते रहो ऐसा ना हो कि तुम में से कोई जन पाप के छल में आकर कठोर हो जाएं यदि हम अपने प्रथम भरोसे पर अंध तक दृड़ता से इस्तिरहें तो हम मसी के भागी हुए हैं जैसा कहा जाता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मनों को कठोर न करो जैसा कहे प्रोध दिलाने के समय किया था भला किन लोगों ने सुनकर प्रोध दिलाया क्या उन समने नहीं जो मूसा के द्वारा मिसर से निकले थे और वो चालिस वर्ष तक किन लोगों से रूठा रहा क्या उनी से नहीं जिन्होंने पाप किया उनकी लोथे जंगल में पड़ी रही उसने किन से शपत खाई कि तुम मेरे विश्रा में प्रवेश करने ना पाओगे केवल उनसे जिन्होंने आग्या ना मानी सो हम देखते हैं कि वे अविश्वास के कारण प्रवेश ना कर सके अध्याय चार इसलिए जबकि उसके विश्रा में प्रवेश करने की प्रतिग्या अब तक है तो हमें ड़णा चाहिए ऐसा ना हो कि तुम में से कोई जन उससे रहित जान पड़े क्योंकि हमें उन्हीं की नाई सुसमाचार सुनाया गया है पर सुने हुए वचन से उन्हें कुछ लाब ना हुआ क्योंकि सुनाने वाले के मन में विश्वास के साथ नहीं बैठा और हम जिन्होंने विश्वास किया है उस विश्राम में प्रवेश करते हैं जैसा उसने कहा कि मैंने अपने क्रोध में शपत खाई कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश करने न पाएंगे यदिपी जगत की उद्बती के समय से उसके काम हो चुके थे क्योंकि साथ में दिन के विशे में उसने कहीं यू कहा है कि परमेश्वर ने साथ में दिन अपने सब कामों को निप्टा करके विश्राम दिया और इस जगे फिर ये कहता है कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश ना करने पाएंगे तो जब वो बात बाकी है कि कितने और हैं जो उस विश्राम में प्रवेश करें और जिने उसका सुसमाचार पहले सुनाया गया उन्होंने आग्या ना मानने के कारण उसमें प्रवेश ना किया तो फिर वो किसी विशेज दिन को ठहरा कर इतने दिन के बाद दाउत की पुस्तक में उसे आज का दिन कहता है जैसे पहले कहा गया कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मनों को कठोर न करो यदि यहुशु उन्हें विश्रा में प्रवेश कर लेता तो उसके बाद दूसरे दिन की चर्चा ना होती सो जान लो कि परमेशुर के लोगों के लिए सबत का विश्राम बाकी है क्योंकि जिसने उसके विश्राम में प्रवेश किया है उसने भी परमेशुर की नाई अपने कामों को पूरा करके विश्राम किया है सो हम उस विश्राम में प्रवेश करने का प्रेतन करें ऐसा ना हो कि कोई जन उनकी नाई आग्या ना मान कर गिर पड़े क्योंकि परमेश्य का वचन, जीवित, प्रवल और हर एक दोधारी तलवार से भी बहुत चोखा है वो जीव और आत्मा को और गाट-गाट और गुदे-गुदे को अलग करके वार-पार छेता है और मन की भावनाव और विचारों को जासता है स्रिस्टी की कोई वस्तू उससे छिपी नहीं है वरन जिससे हमें काम है, उसकी आँखों के सामने सब वस्तूएं खुली और बेपरद है जब हमारा ऐसा बड़ा महायाजक है, जो स्वर्गों से होकर गया है अर्थात परमेश्य का पुत्र येश्यू, तो आओ, हम अपने अंगेकार को दृड़ता से थामे रहें हमारा ऐसा महायजक नहीं, जो हमारी निर्वलताओं में हमारे साथ दुखी ना हो सके वरन वो सब बातों में हमारी नाई परखा तो गया, तो भी निश्पाप निकला इसलिए आओ, हम अनुग्रह के सिहासन के निकट हया बांद कर चले, कि हम पर दया हो और वो अनुग्रह पाएं, जो आविशक्ता के समय हमारी साहता करे अध्याए पांच क्योंकि हर एक महाय जग मनुष्यों में से लिया जाता है और मनुष्यों ही के लिए उन बातों के विशे में, जो परमेशों से सम्मन रखती हैं, ठेहराया जाता है कि भेंट और पाप बली चड़ाया करे और वो अज्यानों और भूले भटकों के साथ नर्मी से विवहार कर सकता है इसलिए कि वो आप भी निर्वलता से खिरा है और इसलिए उसे चाहिए कि जैसे लोगों के लिए वैसे ही अपने लिए भी पाप बली चड़ाया करें और ये आदर का पत कोई अपने आप से नहीं लेता जब तक कि हारून की नाई परमेश्र की ओर से ठहराया न जाये वैसे ही मसी ने भी महायजक बनने की बढ़ाई अपने आप से नहीं ली पर उसको उसी ने दी जिसने उसे कहा था कि तू मेरा पुत्र है आज मैं ही ने तुझे जगवाया है वो दूसरी जगा में भी कहता है तू मने किसी दख की वीदिपर सदा के लिए याजक है उसने अपनी दे में रहने के दिनों में उचे शब से पुकार पुकार कर और आशु बहा बहा कर उससे जो उसको मिर्तियू से बचा सकता था प्रातनाएं और बिंती की और भक्ती के कारण उसकी सुनी गई और पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठा कर आज्या माननी सीखी और सिद्ध बन कर अपने सब आज्या मानने वालों के लिए सदा काल के उदार का कारण हो गया और उसे परमेश्योर की ओड से मल्की सिद्ध की रिती पर महायजक का पद मिला इसके विशे हमें बहुत सी बाते कहनी है जिनका समझाना भी कठिन है इसलिए कि तुम उचा सुनने लगे हो समय के विचार से तो तुम्हें गुरु हो जाना चाहिए था तो भी क्या ये आवशक है कि कोई तुम्हें परमेश्योर के वच्चनों की आदी शिक्षा फिर से सिखाए और ऐसे हो गए हो कि तुम्हें अन के बदले अब तक दूद ही चाहिए दूद पीने वाले बच्चे को तो धरम के वच्चन की पैचान नहीं होती क्योंकि वो बालक है अन से आनों के लिए है जिनके ज्यानेंद्रिये अभ्यास करते करते भले बुरे में भेद करने के लिए पक्के हो गए हैं अध्याए छे इसलिए आओ मसी की शिक्षा की आरम की बातों को छोड़ कर हम सिधता की ओर आगे बढ़ते जाएं मरे हुए कामों से मन फिराने और परमेशु पर विश्वास करने और बप्तिस्मों और हात रखने और मरे हुँ के जी उठने और अन्तिम न्याई की शिक्षा रूपी नेव फिर से न डाले यदि परमेशु चाहे तो हम यही करेंगे क्योंकि जिन्हों ने एक बार जोती पाई है और जो स्वर्गी वर्दान का स्वाच चक चुके हैं और पवत्र आत्मा के भागी हो गए हैं और परमेशु और के उत्तम वचन का और आने वाले युक की सामर्थों का स्वाच चक चुके हैं यदि वे भटक जाएं तो उन्हें मन फिराओ के लिए फिर नया बनाना अन होना है क्योंकि वे परमेशु के पुत्र को अपने लिए फिर क्रूस पर चड़ाते हैं और प्रकट में उस पर कलंग लगाते हैं क्योंकि जो भूमे वर्षा के पानी को जो उस पर बार-बार पढ़ता है पी-पी कर जिन लोगों के लिए वो जोती बोई जाती है उनके काम का साखपात उप जाती है वो परमेशु से आशिश पाती है पर यदी वो जाड़ी और उन्ट कटारे उगाती है तो निकम्मी और शापित होने पर है और उसका अंद जलाया जाना है पर हे प्रियों यद पी हम ये बाते कहते हैं तो भी तुम्हारे विशे में हम इस से अच्छी और उदार वाली बातों का भरोसा करते है क्योंकि परमेशु अन्याई नहीं कि तुम्हारे काम और उस प्रेम को भूल जाए जो तुमने उसके नाम के लिए इस रिती से दिखाया कि पवत्र लोगों की सेवा की और कर भी रहे हो पर हम बहुत चाते हैं कि तुम में से हर एक जन अंतक पूरी आशा के लिए ऐसा ही प्रेतन करता रहे ताकि तुम आलसी ना हो जाओ वरन उनका अनुकरन करो जो विश्वास और धीरच के दोआरा प्रतिज्याओं के वारिस होते हैं और परमेश्वर्न इब्रायम को प्रतिज्याद देते समय जबकि शपत खाने के लिए किसी को अपने से बढ़ा ना पाया तो अपनी ही शपत खा कर कहा कि मैं सचमुझ तुझे बहुत आशिश दूँगा और तेरी संदान को बढ़ाता जाओंगा इस रिती से उसने धीरच धर कर प्रतिज्या की हुई बात प्रात की मनुश्य तो अपने से किसी बड़े की शपत खाया करते हैं और उनके हर एक विवात का फैसला शपत से पक्का होता है इसलिए जब परमेश्यों ने प्रतिज्या के वारिसों पर और भी साफ रिती से प्रकट करना चाहा कि उसकी मनसा बदल नहीं सकती तो शपत को बीच में लाया ताकि दो बेबदल बातों के द्वारा जिनके विशे में परमेश्यों का जूटा ठैनना अन होना है हमारा दिरता से ठाडस बन जाए जो शरण लेने को इसली दोड़े हैं कि उस आशा को जो सामने रखी हुई है प्राप करें वो आशा हमारे प्राण के लिए ऐसा लंगर है जो इस्थिर और डड़ है और परदे के भीतर तक पहुंसता है जहां येश्यू मल्कि सिदिक की रिती पर सदाकाल का महाया जग बन कर हमारे लिए अग्वे की रिती पर प्रवेश हुआ है अध्याय साथ ये मल्कि सिदिक शालेम का राजा और परमपरधान परमेश्व का याजग सरवदा याजग बना रहता है जब इबराहिम राजाओं को मार कर लोटा जाता था तो इसी ने उससे भेट करके उसे आशिज दी इसी को इबराहिम ने सब वस्तू का दश्वा अंच भी दिया ये पहले अपने नाम के अर्थ के अनुसार धरम का राजा और फिर शालेम अर्था शांती का राजा है जिसका ना पिता ना माता ना वंचावली है जिसके ना दिनों का आदी है और ना जीवन का अंध है परंतू पर्मेश्व के पुत्र के स्वरूप ठैरा अब इस पर ध्यान करो कि ये कैसा महन था जिसको कुलपती इबराहिम ने अच्छे से अच्छे माल की लूट का दश्वा अंच दिया लेवी की संतार में से जो याजक का पत पाते हैं उन्हें आज्या मिली है कि लोगों अर्थात अपने भाईयों से चाहें वे इबराहिम ही की दे से क्यों न जन्मे हो व्यवस्था के अनुसार दश्वा अंच ले पर इसने जो उनकी वन्चावली में भी ना था इबराहिम से दश्वा अंच लिया और जिसे प्रतिज्याय मिली थी उसे आशिश दी इसमें संदे नहीं कि छोटा बड़े से आशिश पाता है यहां तो मरणहार मनुष्य दश्वा अंच लेते हैं पर वहां वही लेता है जिसकी गभाई दी जाती है कि वो जीवित है तो हम ये भी कह सकते हैं कि लेवी ने भी जो दश्वा अंच लेता है इब्रायम के दवारा दश्वा अंच दिया क्योंकि जिस समय मल्की सिदेक ने उसके पिता से भेज की उस समय ये अपने पिता की देह में था तब यदि लेवी याजक पत के दवारा सिद्धता मिल सकती है जिसके सहारे से लोगों को व्यवस्था मिली थी तो फिर क्या आविशिक्ता थी कि दूसरा याजग मल्की सिदे की रिती पर खड़ा हो और हारून की रिती का ना कहला है क्योंकि जब याजग का पत बदला जाता है तो व्यवस्था का भी बदलना अविश्य है क्योंकि जिसके विशे में ये बाते कही जाती हैं कि वो दूसरे गोत्र का है जिसमें से किसी ने वेदी की सेवा नहीं की तो प्रकट है कि हमारा प्रभू यहुदा के गोत्र में से याजक उत्पन होने वाला था जो शारिरिक आग्या की विवस्था के अनुसार नहीं पर अविनाशी जीवन की सामर्थ के अनुसार निउक्त हो तो हमारा दावा और भी स्पश्टता से प्रगठ हो गया कि तू मने किसी तक की रीदी पर युगार युग याजक है निदान पहली आग्या निर्बल और निश्फल होने के कारण लोप हो गई इसलिए कि विवस्था ने किसी बात की सिद्धी नहीं की और उसके स्थान पर एक ऐसी उत्तम आशा रखी गई है जिसके द्वारा हम परमेश्वर के समीब जा सकते हैं कारण के मसीह की नियुक्ति बिना शपत नहीं हुए क्यूंकि वे तो बिना शपत याजक ठेराए गए पर ये शपत के साथ उसकी ओर से नियुक्त किया गया जिसने उसके विशे में कहा कि प्रभू ने शपत खाई और वो उससे फिर न बच्टाएगा कि तू युगान याजक है सरवदा जीवित है सो ऐसा ही महायजक हमारे युगे था जो पवित्र और निश्कपट और निर्मल पापियों से अलग और स्वर्ख से भी उंचा किया हुआ हो उन महायजकों की नाई उससे आवश्चक नहीं कि प्रति दिन पहले अपने पापों और फिर लोगों के पापों के लिए बलीदान चड़ाए क्योंकि उसने अपने पाप को बलीदान चड़ा कर उसे एक ही बार निप्टा दिया विवस्था तो निर्बल मनुष्य को महायजक निउक्त करती है परन्तु उस शपत का वचन जो विवस्था के बाद खाई गई उस पुत्र को निउक्त करता है जो युगान युग के लिए सिद्ध किया गया है अध्याय आठ अब जो बाते हम कह रहे हैं उन में से सबसे बड़ी बात ये है कि हमारा ऐसा महायजक है जो स्वर्ग पर महामहिम के सिहासन के तहने जा बैठा है वो पवित्र स्थान और उस सचे तंबू का सेवक हुआ जिसे किसी मनुष्य ने नहीं वरन प्रभू ने खड़ा किया था हर एक महायजक भेट और बलिदान चड़ाने के लिए ठेहराया जाता है इसकारण अवश्य है कि इसके पास भी कुछ चड़ाने के लिए हो यदि वो प्रती पर होता तो कभी याजक ना होता इसलिए कि विवस्था के अनुसार भेट चड़ाने वाले तो हैं जो सौर्मे की वस्तूओं के प्रतिरूप और प्रतिविम की सेवा करते हैं जैसे जब मूसा तंबू बनाने पर था तो उसे ये चितावनी मिली देख जो नमूना तुझे पहार पर दिखाया गया था उसकी अनुसार सब कुछ बनाना पर उसको उनकी सेवकाई से बढ़कर मिली क्योंकि वो और भी उत्तम वाचा का मध्यस्त ठेरा जो और उत्तम परतिग्याओं के साहरे बांदी गई है क्योंकि यदि वो पहली वाचा निर्दोश होती तो दूसरी के लिए अफसर ना ढूना जाता पर वो उन पर दोश लगा कर कहता है कि प्रभु कहता है देखो वे दिन आते हैं कि मैं इसराइल के घराने के साथ और यहुदा के घराने के साथ नई वाचा बातूंगा यह उस वाचा के समान नहोगी जो मैंने उनके बाप दादों के साथ उस समय बादी थी जब मैं उनका हाथ पकड़कर उन्हें मिस्व देश से निकाल लाया क्योंकि वे मेरी वाचा पर इस दिर न रहे और मैंने उनकी सुधी न ली प्रभु यही कहता है भे प्रभु कहता है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद इस्राइल के घराने के साथ बांदूंगा वो यह है कि मैं अपनी व्यवस्था को उनके मनों में डालूंगा और उसे उनके हरदे पर लिखूंगा और मैं उनका परवेश्वल ठहरूंगा और वे मेरे लोग ठहरेगे हरे अपने देशवाले को और अपने भाई को ये शिक्षा न देगा कि तु प्रभु को पहचान क्योंकि छोटे से बड़े तक सब मुझे जान लेंगे क्योंकि मैं उनके अधर्म के विशे में देयावंध होंगा और उनके बाबों को फिर स्मरण न करूंगा नई वाचा के स्थापन से उसने प्रथम वाचा को पुरानी ठहराया और जो वस्तु पुरानी और जीन हो जाती है उसका मिट जाना अनिवारे है अध्याए नौ निदान उस पहली वाचा में भी सेवा के नियम थे और ऐसा पवित्र स्थान जो इस जगत का था अर्थाथ एक तंबू बनाया गया पहले तंबू में दीवट और मेज और भेंट की रोटियां थी और वो पवित्र स्थान कहलाता है और दूसरे परदे के पीछे वो तंबू था जो परम पवित्र स्थान कहलाता है उसमें सोने की धूबदानी और चारो ओर सोने से मणा हुआ वाचा का संदू और इसमें मना से भरा हुआ सोने का मर्थवान और हारून की छड़ी जिसमें फूल फल आ गय थे और वाचा की पटियां थी और उसके उपर दोनों तेजो में करूट थे जो प्राष्चित के ठकने पर छाया की हुए थे इनहीं का एक-एक करके वर्णन करने का अभी अफसर नहीं है जब ये वस्तुएं इस रिती से तयार हो चुकी तब पहले तंबू में तो याजक हरसा में प्रवेश करके सेवा के काम निभाते हैं पर दूसरे में केवल महायाजक वर्ष भर में एक ही बार जाता है और बिना लहू लिये नहीं जाता जिसे वो अपने लिए और लोगों की भूल्चूप के लिए चड़ावा चड़ाता है इससे पवत्र आत्मा यही दिखाता है कि जब तक पहला तंबू खड़ा है तब तक पवत्र इस्थान का मार प्रकट नहीं हुआ यह तंबू तो वर्तमान समय के लिए एक दिस्थान्त है जिसमें ऐसी भेट और बलिदान चड़ाए जाते हैं जिन से आराधना करनेवानों के विवेग सिद नहीं हो सकते वे केवल खाने पीने की वस्तूओं और भाती भाते के सनान विधी के आधार पर शारिरिक नियम है जो सुधार के समय तक के लिए निउक्त किये गए हैं जब मसी आने वाली अच्छी अच्छी वस्तूओं का महयजक होकर आया तो उसने और भी बड़े और सिद तंबू से होकर जो हाथ का बनाया हुआ नहीं अर्थात इस स्रिस्टी का नहीं उसने बक्रों और बच्छणों के लहू के द्वारा नहीं पर अपने ही लहू के एक ही बार पवित्र स्थान में प्रवेश किया और अनंत छुटकारा प्रा किया क्यूंकि जब बक्रों और बैलों का लहू और कलोर की राख अपवित्र लोगों पर छिड़के जाने से शरीर की शुदुता के लिए पवित्र करती है तो मसी का लहू जिसने अपने आपको स जीवत्र परमेश्वर की सेवा करो इसी कारण वो नई वाचा का मध्यस्त है कि उस मिर्तियों के द्वारा जो पहली वाचा के समय के अपरादों से छुटकारा पाने के लिए हुई है बुलाए हुए लोग प्रतिज्या के अनुसार अनंत मिरास को प्रांग करें जहां वाचा बानने वाले की मिर्तियों का समझ लेना भी अविश्य है ऐसी वाचा मरने पर पक्की होती है और जब तक वाचा बानने वाला जीवित रहता है तब तक वाचा काम की नहीं होती इसलिए पहली वाचा भी बिना लहू के नहीं बांदी गई जब मूसा सब लोगों को व्यवस्था की हर एक आग्या सुना चुका तो उसने बच्छडों और बक्रों का लहू लेकर पानी और लाल उन और जूफा के साथ उस पुस्तक पर और सब लोगों पर छिड़क दिया और कहा की ये उस वाचा का लहू है जिसकी आग्या परमेश्वर नहीं तुम्हारे इसी रिती से उसने तंबू और सेवा के सारे समान पर लहू छिड़का विवस्था के अनुसार प्राए सब वस्तुएं लहू के द्वारा शुद्ध की जाती हैं और बिना लहू बहाए शमा नहीं होती इसलिए अविश्य है कि सौर्मे की वस्तुओं के प्रतिरू इन के द प्रतम बलिदानों के द्वारा क्योंकि मसी ने उस हाग के बनाए हुए पवित्रस्थान में जो सच्चे पवित्रस्थान का नमुना है प्रवेश नहीं किया पर स्वर्गी में प्रवेश किया ताकि हमारे लिए अब परमेश्य के सामने दिखाई दे ये नहीं कि वो अपन की उत्पती से लेकर उसको बार बार दुख उठाना पड़ता पर अब युग के अंत में वो एक बार प्रकट हुआ है ताकि अपने ही बलिदान के द्वारा पाप को दूर कर दे और जैसे मनुष्य के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना न्युक्त है वैसे ह की मसी भी बहुतों के पापों को उठा लेने के लिए एक बार बलिदान हुआ और जो लोग उसकी बाट जोते हैं उनके उतार के लिए दूसरी बार बिना पाप के दिखाई देगा अध्याय दस क्योंकि विवस्था जिसमें आने वाली अच्छी वस्तों का प्रतिविम है पर उनका असली स्वरूप नहीं इसलिए उन एक ही प्रकार के बलिदानों के दौरा जो प्रतिवर्ष अच्चूप चड़ाये जाते हैं पास आने वालों को कदापी सिथ नहीं कर सकती नहीं तो उनका चड़ाना बंद क्यों ना हो जाता इसलिए कि जब सेवा करने वाले एक ही बार शुद हो जाते तो फिर उनका विवेक उन्हें पापी न ठेराता परन्तु उनके द्वारा प्रतिवर्ष पापों का स्मरण हुआ करता है क्योंकि अन्होना है कि बैलों और बक्रों का लहू पापों को दूर करें इसी कारण वो जगत में आते समय कहता है कि वलिदान और भेट तूने न चाही पर मेरे लिए एक देह तयार की होम बलियों और पाप बलियों से तू प्रसन नहीं हुआ तब मैंने कहा देख मैं आ गया हूं पवित्र शास्त्र में मेरे विशय में लिखा हुआ है ताके हे परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी करूँ उपर तो वो कहता है कि न तूने बलिदान और भेट और होम बलियों और पाप बलियों को चाहा और न उनसे प्रसन हुआ यदिपी ये वलिदान तो व्यवस्था के अनुसार चड़ाए जाते हैं फिर ये भी कहता है कि देख मैं आ गया हूं ताकि तेरी इच्छा पूरी करूँ निदान वो पहले को उठा देता है ताकि दूसरे को निक्त करे उसी इच्छा से हम ये शुमसी की देखे एक ही बार बलिदान चड़ाए जाने के दुआरा पवित्र किये गए हैं और हर एक याजक तो खड़े होकर प्रती दिन सेवा करता है और एक ही प्रकार के बलिदान को जो पापों को कभी भी दूर नहीं कर सकते बार बार चड़ाता है पर ये व्यक्ति तो पापों के बदले एक ही बलिदान सुर्वदा के लिए चड़ा कर परमेश्वर के दहने जा बैठा और उसी समय से इसकी बाट जो रहा है कि उसके बैरी उसके पाउं के नीचे की पीड़ी बने क्योंकि उसने एक ही चड़ावे के द्वारा उन्हें जो पवित्र किये जाते हैं सरवदा के लिए सिद्ध कर दिया है और पवित्र आत्मा भी हमें यही गवाई देता है क्योंकि उसने पहले कहा था कि प्रभू कहता है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उनसे पादूँगा वो यह है कि मैं अपनी व्यवस्थाओं को उनके खड़े पर लिखूँगा और मैं उनके विवेक में ढालूँगा फिर वो यह कहता है कि मैं उनके बादों को और उनके अधर्ण के कामको फिर कभी इसमरण न करूँगा और जब इनकी शमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा सो हे भाईयो जब की हमें येश्यू के लहु के द्वारा उस नए और जीवते मार्क से पवत्र स्थान में प्रवेश करने का हयाब हो गया है जो उसने परदे अर्था अपने शरीर में से होकर हमारे लिए अभिशे किया है और इसलिए कि हमारा ऐसा महान याजक है जो परमेश्वर के घर का अधिकारी है तो आओ हम सचे मन और पूरे विश्वास के साथ और विवेक का दोश दूर करने के लिए हिर्दे पर छिड़काव लेकर और दे को शुद जल से थुलवा कर परमेश्वर के समीब जाएं और अपनी आशा के अंगिकार को दृटा से थामे रहें क्योंकि जिसने प्रतिग्या की है वो सच्चा है और प्रेम और भले कामों में उस काने के लिए एक दूसरे की चिंता किया करें एक दूसरे के साथ इखटा होना ना छोड़ें जैसे की कितनों की रिती है पर एक दूसरे को समझाते रहें और ज्यों ज्यों उस दिन को निकट आते देखो त्यों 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 और भी अधिक ये किया करो क्योंकि सच्चाई की पहचान प्राप करने के बाद यदि हम जान बूच कर पाप करते रहें तो पापों के लिए फिर कोई बलिदान पाकी नहीं हाँ दन का एक भयानक बाट जोना और आक का जोनन पाकी है जो विरोधियों को भस्म कर देगा जबकि मूसा की विवस्था का ना मानने वाला दो या तीन जनों की कभाई पर बिना दया के मार डाला जाता है तो सोच लो कि वो कितने और भी भारी दण के योग ठेरेगा जिसने परमेशर के पुत्र को पाउं से रौदा और वाचा के लहु को जिसके द्वारा वो पवित्र ठेराय गया था अपवित्र जाना है और अनुग्रे के आत्मा का अपमान किया क्योंकि हम उसे जानते हैं जिसने कहा कि पर्टा लेना मेरा काम है मैं ही बद्रा लूगा और फिर ये कि प्रभू अपने लोगों का अन्याय करेगा जीवते परमेशुर के हातों में पढ़ना भयानक बात है उन पहले दिनों को स्मरण करो जिन में तुम जोती पाकर दुखों के बड़े जहमेले में इस्तिर रहे कुछ तो यह कि तुम निंदा और गलेश सहते हुए तमाशा बने और कुछ यह कि तुम उनके साजी हुए जिनकी दुर्दशा की जाती थी तुम कैदियों के दुख में भी दुखी हुए और ये जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत्तम और सरोधा ठैरने वाली संपती है, अपनी संपती भी आनन से लुटने दी, सो अपना हयाब ना छोड़ो क्योंकि उसका प्रतिफल बड़ा है, तुम्हें धीरस धरना को पूरी करके तुम प्रतिज्या का फल पाओ, अब बहुत ही थोड़ा समय रह गया है, जबकि आने वाला आएगा और देर न करेगा, मेरा धर्वी जन विश्वास से जीवित रहेगा, और यदि वो पीछे हट जाए, तो मेरा मन उससे प्रसन नाओगा, पर हम हटने वाले नहीं कि नाश हो जाएं, पर विश्वास करने वाले हैं कि प्राणों को बचाएं. अध्याए ग्यारा अब विश्वास आशा की हुई वस्तूओं का निश्चे और अंदे की वस्तूओं का प्रमाण है, क्योंकि इसी के विशे में प्राचीनों की अच्छी गवाई दी गई. विश्वास ही से हम जान जाते हैं कि सारी सिस्टी की रचना परमेश्वर के वचन के द्वारा हुई है. ये नहीं कि जो कुछ देखने में आता है वो देखी हुई वस्तूओं से बना हो. विश्वास ही से हाबिल ने कैन से उत्तम बलिदान परमेश्वर के लिए चड़ाया और उसी के द्वारा उसके धर्मी होने की गवाई भी दी गई. क्यूंकि परमेशवर ने उसकी भेंटों के विशे में गवाई दी और उसी के दोआरा वो मरने पर भी अब तक बाते करता है विश्वास ही से हनोग उठा लिया गया कि मिर्तियू को ना देखे और उसका पता नहीं मिला क्यूंकि परमेशवर ने उसे उठा लिया था उसके उठाए जाने से पहले उसकी ये गवाई दी गई थी कि उसने परमेश्वर को प्रसन किया है विश्वास बिना उसे प्रसंद करना अन होना है क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है विश्वास ही से नू ने उन बातों के विशे में जो उस समय दिखाई ना पड़ती थी चितौनी पाकर भक्ती के साथ अपने घराने के बचाव के लिए जहास बनाया और उसके द्वारा उसने संसार को दोशी ठेराया और उस धर्म का वारिस हुआ जो विश्वास से होता है विश्वास ही से इब्राहिम जब बुलाया गया तो आग्या मान कर ऐसी जगा निकल गया जिसे मिरास में लेने वाला था और ये ना जानता था कि मैं किधर जाता हूँ तो भी निकल गया विश्वास ही से उसने प्रतिग्या की हुए देश में जैसा पराय देश में परदेशी रहकर इजहाग और याकूब समेथ जो उसके साथ उसी प्रतिग्या के वारिस थे तंबूओं में वास किया क्योंकि वो उस इस्थिर नेवाले नगर की बार्ज होता था जिसका रचने वाला और बनाने वाला परमेशुर है विश्वास से सारा ने आप बुड़ी होने पर भी गर्वधारन करने की सामड पाई क्योंकि उसने प्रतिग्या करने वाले को सच्चा जाना था इस कारण एक ही जन से जो मरा हुआ सा था आकाश के थारों और समुंदर के तीर के बालू की नाई अंगिनित वंज उत्पन हुआ ये सब विश्वास ही की दशा में मरे और उन्होंने प्रतिग्या की हुई वस्तुमें नहीं पाई पर उन्हें दूर से देखकर आननित हुए और मान लिया कि हम प्रतिग्या पर पर देशी और बहारी है जो ऐसी ऐसी बाते कहते हैं वे प्रकट करते हैं कि सौदेश की खोज में है जिस देश से वे निकल आये थे यदि उसकी सुधी करते तो उन्हें लौट जाने का अफसर था पर वे एक उत्तम अर्थात सुर्गी देश के अभिलाशी हैं इसलिए परमेशर उनका परमेशर कहलाने में उनसे नहीं लजाता सो उसने उनके लिए एक नगर तयार किया है विश्वास ही से इब्राइम ने परखे जाने के समय इसहाग को बलिदान चड़ाया जिसने परतिग्याओं को सच माना था और जिससे ये कहा गया था कि इसहाग से तेरा वर्ष कहलाएगा और वो अपने एक लोते को चड़ाने लगा उसने विचार किया कि परमेशर सामर्थी है कि मरे हुए में से जिलाए सो उनी में से द्रस्तान्त की रिती पर वो से फिर मिला विश्वास ही से इसहाग ने याकूब और एसाव को आने वाली बातों के विशे में आशी दी विश्वास ही से याकूब ने मरते समय यूसुफ के दोनों पुत्रों में से प्रतेक को आशी दी और अपनी लाठी के सिरे पर सहारा लेकर दनवट किया विश्वास ही से यूसुफ ने जब वो मरने पर था तो इसराइल की संतान के निकल जाने की चर्चा की और अपनी हड्यों के विशे में आग्या दी विश्वास ही से मूसा के माता पिता ने उसको उत्पन होने के बाद तीन महीने तक छिपा रखा क्योंकि उन्होंने देखा कि बालक सुन्दर है और वे राजा की आग्या से ना डरे विश्वास ही से मूसा ने सियाना होकर फिरौन की बेटी का पुत्र कहलाने से इनकार किया इसलिए कि उसे पाप में थोड़े दिन के सुक भोगने से परमेश्वर के लोगों के साथ दुख भोगना और उत्तम लगा और मसी के कारण निंदित होने को मिसर के भंडार से बड़ा धन समझा क्योंकि उसकी आँखे फल पानी की ओड़ लगी थी विश्वास ही से राजा के क्रोद से ना डर कर उसने मिसर को छोड़ दिया क्योंकि वो अंदेखे को मानो देखता हुआ द्रड रहा विश्वास ही से उसने फसे और लहु छिड़कने की विधी मारी कि बहलोठों का नाश करने वाला इस्राइलियों पर हाथ ना डाले विश्वास ही से वे लाल समुंदर के पार ऐसे उतर गए जैसे सुकी भूमी पर से और जब मिसरियों ने वैसा ही करना चाहा तो सब डू मरे विश्वास ही से यरियों की शहर बना जब साथ दिन तक उसका चकर लगा चुके तो गेर पड़ी विश्वासी से रहा वेश्या आग्या ना मानने वालों के साथ नाश ना हुई इसलिए कि उसने भेदियों को कुशल से रखा था अब और क्या कहूं क्योंकि समय नहीं रहा कि गिदौन का पाराक और समसून का इफ्थी का डाउट और शामुएल का और भविश्व दुक्ताओं का वर्णन करूं इन्होंने विश्वासी के दौारा राच्चे जीते धरम के काम किये प्रतिग्या की हुई वस्तुए प्राप की सेहू के मूँ बंद किये आग की जौाला को ठंडा किया तलवार की धार से पच निकले निर्बलता में बलवंत हुए लडाई में वीर निकले विदेश्यों क की फोजों को मार भगाया इस्तरियों ने अपने मरे हुऊं को फिर जीर दे पाया कितने तो मार खाते खाते मर गए और छुटकारा ना चाहा इसलिए कि उत्तम पुनरुठान के भागी हों कई एक ठटों में उड़ाये जाने और कोड़े खाने वरन बादे जाने और कैद मे पढ़ने के द्वारां परके गए कई पत्राओं किये गए आरे से चीरे गए उनकी परिक्षा की गई तलवार से मारे गए वे कंगाली में और कलेश में और दुख भोगते हुए भेडों और पक्रियों की खाले ओड़े हुए इधर-उदर मारे मारे फिरे और जंगलों और दरारों में भटकते फिरे, संसार उनके योग्य ना था, विश्वास ही के दुआरा इन सब के विशे में अच्छी गवाई दी गई, तो भी उन्हें प्रतिज्या की हुई वस्तू ना मिली, क्योंकि परमेश्वर ने हमारे लिए पहले से एक उत्तम बार ठहराई कि वे हमारे बिना सिद्धता को ना पहुँचे। को दूर करके, वो दोड़ जिसमें हमें दोड़ना है, धीरस से दोड़े। और विश्वास के करता और सिद्ध करने वाले येश्व की ओर ताकते रहें, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था, लज्जा की कुछ जिनता ना करके कुरूस का दुख सहा, और सिह हासन पर परमेश्व के दायने जा बैठा, इसलिए उस पर ध्यान करो, जिसने अपने विरोध में पापियों का इतना वादविवाद सह लिया, कि तुम निराश होकर ह्याब ना छोड़ दो, तुमने पाप से लड़ते हुए उससे ऐसी मुट भेट नहीं की, कि तुमारा ल अलगी बात न जान, और जब वो तुझे खुड़के, तु हयाब न छोड़, प्रभू जिससे प्रेग करता है, उसकी ताड़ना भी करता है, और जिससे पुत्र बना लेता है, उसको कोड़ी भी लगाता है। वो कौन सा पुत्र है, जिसकी ताड़ना पिता नहीं करता। यदि वो ताड़ना जिसके भागी सब होते हैं, तुम्हारी नहीं हुई, तो तुम पुत्र नहीं, पर वेविचार की संतान छेरे। करता है कि हम भी उसकी पवत्रता के भागी हो जाएं। और वर्तमान में हर प्रकार की ताड़ना आनन की नहीं, पर शोखी की बात दिखाई पड़ती है। तो भी जो उसको सहते सहते पक्के हो गए हैं, पीछे उन्हें चैन के साथ धर्म का प्रतिफल मिलता है। इसलिए धीले हातों और निर्बल घुटनों को सीधे करो, और अपने पाउं के लिए सीधे मार बनाओ, कि लंगला भटक न जाए, पर भला जंगा हो जाए। सबसे मेल मिलाप रखने और उस पवित्रता के खोजी हो, जिसके बिना कोई प्रभू को कदापी ना देखेगा। ध्यान से देखते रहो, ऐसा ना हो कि कोई परमेश्र के अनुग्रह से वंचित रह जाए, या कोई कड़वी जड़ फूट कर कस्ट दे, और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद हो जाएं। ऐसा ना हो कि कोई जन विविचारी या ऐसाव की नाई अधर्मी हो, जिसने एक बार के भोजन के बदले अपने पहलोटे होने का पद बेच डाला। तुम जानते तो हो कि बाद को जब उसने आशिश पानी चाही, तो अयोग गिना गय और आंसु बहा बहा कर खोजने पर भी मन फिराओ का अफसर उसे ना मिला। तुम तो उस पहार के पास जो छुआ जा सकता था और आख से प्रजुलित था और काली घटा और अंधेरा और आधी के पास और तुरही की धवनी और बोलने वालों के ऐसे शब्त के पास नहीं आ क्योंकि वे उस आग्या को ना से सके कि यदि कोई मशु भी पहार को छुए तो पत्थर भागिया जाएं वो दर्शन ऐसा डरानों था कि मूसा ने कहा मैं बहुत डरता और कापता हूँ पर तुम से योन के पहार के पास और जीवते परमेश के नगर स्वर्गिये येरुशलम के पास और लाखो सरडूतों और उन पहलोटों की साधारन सभा और कलीसिया जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं और सब के नियाई परमेश के पास और सिद्ध किये हुए धर्म उसके शब ने प्रित्वी को हिला दिया और अब उसने ये प्रतिग्या की है कि एक बार फिर मैं केवल पर्थी को रही वरन आकाश को भी हिला दूँगा। जिसके द्वारा हम भक्ती और भैसहित पर्मेश्वर की ऐसी आरात्ना कर सकते हैं जिससे वो प्रसन होता है क्यूंकि हमारा पर्मेश्वर भस करने वाली आग है। भाईचारे की प्रती बनी रहे। क्यूंकि पर्मेश्वर वेविचारियों और परस्त्री ग्रामियों का निहाय करेगा। तुम्हारा सुभाव लूब रहित हो। जो तुम्हारे पास है उसी पर संतूश करो। क्यूंकि उसने आप ही कहा है। मैं तुझे कभी न छोलूँगा। और न कभी तुझे त्यागूँगा। इसलिए हम बेधड़क होकर कहते हैं कि प्रभू मेरा सहायक है। मैं न डरूंगा। मनुष्य मेरा क्या कर सकता है। जो तुम्हारे अगवे थे और जिनोंने तुम्हें परमेश का वचन सुनाया। उन्हें स्मरण रखो। और ध्यान से उनके चालचलन का अंत देखकर उनके विश्वास का अनुखरन करो। ये शुमसी, कल और आज और युगान युग एकसा है। नाना प्रकार के और उपरी उपदेशों से ना भरमाए जाओ। क्योंकि मन का अनुखरय से डिड़ रहना भला है। ना कि उन खाने की वस्तूओं से जिन से काम रखने वालों को कुछ लाब ना हुआ। हमारी एक ऐसी वेदी है जिस पर से खाने का अदिकार उन लोगों को नहीं जो तंबु की सेवा करते हैं। क्योंकि जिन पशूओं का लहू महायाजद पाप बली के लिए पवित्र स्थान में ले जाता है। उनकी दे चावनी के बहार जलाई जाती है। इसी कारण येशु ने भी लोगों को अपने ही लहू के द्वारा पवित्र करने के लिए भाटक के बहार दुख उठाया। सो आओ उसकी निंदा अपने उपर लिए हुए छावनी के बहार उसके पास निकल चलें। क्योंकि यहां हमारा कोई इस्थिर रहने वाला नगर नहीं, वरन हम एक आने वाले नगर की खोज में हैं। इसलिए हम उसके द्वारा स्तूती रूपी बलिदान, अर्थात, उन होटों का फल, जो उसके नाम का अंगिकार करते हैं, परमेश्वर के लिए सरवदा चड़ाया करें। भलाई करना और उदारता ना भूलो। क्योंकि परमेश्वर ऐसे बलिदानों से प्रसंद होता है, अपने अगूं की मानों और उनके आधीन रहो, क्योंकि वे उनकी नाई तुम्हारे प्राणों के लिए जागते रहतें, जिने लेखा देना पड़ेगा, कि वे ये काम आनन सिकनें, ना की ठंडी सांस ले लेकर, क्योंकि इस दशा में तुम्हे कुछ लाब नहीं, हमारे लिए प्रातना करते रहो, क्योंकि हमें भरोसा है, कि हमारा विवे शुद है, और हम सब बातों में अच्छी चाल चलना चाहते हैं, और इसके करने के लिए मैं तुम्हे और भी समझाता हूँ, कि मैं शीक्र तुम्हारे पास फिर आ सको, अब शांति दाता परमेश्वर, जो हमारे प्रभु यीशु को, जो भेडों का महान रखवाला है, सनातन वाचा के लोहु के गुन से, मरे हुओं में से जिला कर ले आय तुम्हें हर एक भली बात में सिध्ध करे, जिससे तुम उसकी इच्छा पूरी करो, और जो कुछ उसको भाता है, उसे यीशु मसी के द्वारा हम में उत्पन्न करे, जिसकी बड़ाई युगान युग होती रहे आमीन हे भाईयो, मैं तुमसे विनती करता हूँ, कि इन उपदेशों की बातों को सहलो, क्योंकि मैंने तुम्हें बहुत संक्षेप में लिखा है तुम ये जान लो, कि तिमुथियुस हमारा भाई छूट गया है, और यदि वो शीगर आ गया, तो मैं उसके साथ तुमसे भेंट करूँगा अपने सब अगुओं और सब पवित्र लोगों को नमस्कार कहो इतालिया वाले तुम्हें नमस्कार कहते है तुम सब पर अनुक्रह होता रहे, आमीन